हालो फ्रेंट्स जो 2018 में समर में एम्या का एक्जाम देने के लिए जा रहे है उनलोग के लिए एक वीडियो है इसमें जो हमारा चार सब्जिक्ट है उसमें एक टफिक के कॉंप्यूटिंग और इंफर्मेटिक जोकी एक्जाम होने जा रहा है चार जून 2018 में यह फिर भी जो बंदा electronics और electrical से background करता है उनलोग के लिए easy होता है बाकी सब के लिए थोड़ा सा hard होता है इसमें तीन ग्रूप से एक question आता है ग्रूप A 40 mark, ग्रूप B 40 mark and ग्रूप C 20 mark जोकी compulsory ग्रूप A में 40 मर करता है ग्रूप B में 40 मर करता है ग्रूप C में 20 मर करता है तो जो लोग अभी तक पढ़ा ही शुरू नहीं के हैं उनलोग के लिए best होगा ग्रूप B and ग्रूप C ग्रूप A थोड़ा सा कठीन है जिसे कि उसमें C, C++, Computer Fundamentals यह सारा आता है ग्रूप A का 40 mark लेने के लिए हमको C, C++ अच्छा से जानने पड़ेगा उसके लिए मैं एक suggestion दूँगा नौरेस IT गुगल में एक बहुत बढ़िया चैनल है इनका है तो इसको हम search करेंगे तो बहुत असन से हम समझ जाएंगे C++ लेकिन उसके लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा और flowchart, fundamentals of C, some program from C, data management system, topologies बगर आता है यह 40 mark के अंदर यह 40 mark लाने के लिए हमको यह बला subject cover करने पड़ेगा उसके बाद आता है group B, group B बहुत आसान है मैं suggest करूंगा कि जो लोग अभी तक पढ़ा ही नहीं किये है तो मेडी जी का जो sample paper previous और question bank मिलता है तो लोग group B को पहले refer करें group B में digital electronics आता है, digital electronics very easy जिसमें boolean algebra, logic gates यह सरह आता है इसमें compulsory benchmark आता है उसके पर networking आ जाता है, networking में topology बगर आता है, तो topology उससारे भी बहुत ही जी और उसमें भी 20 mark लगब को सिन आ जाता है, full order, half order, operating system, compiler, interpreter, flip lock यह बहुत ही जी तो यह वाला 40 mark guarantee हम लोग ले सकते है यदि हम लोग एक दो दिन अच्छा से पढ़ा ही करेंगे वो sample paper को तो अरम से में जाएगा और यह रहे गया group C 20 mark यह 20 mark को लाने के लिए उनको group B और group A यह दोनों का अच्छा से knowledge होना चाहिए तो यह दोनों group को तो अभी अच्छा से नहीं बढ़ सकते हैं विसलिए group B को हम लोग sample paper से पढ़ना सुरू करेंगे एक दिन में अगर एक सेट भी खतम कर दियें मिनिममं 56 सेट complete कर देंगे 26 से उसका previous question तो आरम से हम लोग group C question कर पाएंगे तो group C और B यह दोनों हो जाएगा तो हम लोग आरम से पास हो जाएगे तो अपना exam